Assalamu alaikum class 2. How are you all? Class 2, I hope you all will be fine. Let's open your book of countdown. Students, आज हम करेंगे पेज नंबर 114। कल हमने मीटर एंड सेंटीमीटर के क्वेश्चंस के एडिशन किए थे। आज हम वर्ड्स प्रॉब्लम्स के ज़रिए वैसे ही इनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Adeel runs 80 metre and Sami runs 50 metre. Adeel कितना भागा? 80 metre and Sami 50 metre runs. How many metres do they run all together? हमने बताना है कि दोनों कितने मीटर्स भागे। हमने 80 मीटर और 50 मीटर को प्लस किया तो क्या आया हमारे पास? 130 मीटर, यानी कि 130 मीटर समी एंड अदील भागे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the red fabric is 65 metre long, the yellow one is 28 metre long, how many is the yellow fabric? इस क्वेश्चन को भी हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम 65 मीटर, then हम लिखेंगे 28 मीटर, इसका प्लस करेंगे। 8 में 5 प्लस किए 13, 3, 1 कैरी जाएगा, 6 7 8 9, 93। तो स्टूडेंट्स ऐसे ही आपने बाकी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करने की कोशिश करनी है, उनको अच्छे से अंडरस्टैंड करना है, then आपने इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट पेज पर हम चलते हैं, पेज नंबर 115। इसमें हमने सब्ट्रैक्शंस करनी है। Ismat is 90 centimetre tall, Bina is 82 centimetre tall, how much taller is Ismat than Bina? हमने इसमें बताना है कि इस्मत जो उसकी हाइट क्या है, वो कितना लंबा है, सॉरी 90 सेंटीमीटर और बीना 82। अब हमने बताना है उनको कि इस्मत बीना से कितना ज़्यादा लंबा है। हमने इसमें क्या किया, 92 में से 82 को आ, निकाला है, यानी कि सब्ट्रैक्ट किया, हमने इसमें माइनस किए हैं 90 में से 82, ज़ीरो में से 2 तो नहीं जाएंगे, तो हमने 1 कैरी लिया तो यहाँ पर 10 बन गया। 10 में से हमने 2 निकाले तो 8, यहाँ पे 8 रह गए हमारे पास, 8 में से 8 गए तो 0, यानी कि 8 सेंटीमीटर इस्मत टॉल है बीना से।
ऐसे हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Jameel runs 100 metre while Danish runs 72 metre. How much further does Jameel run than Danish? हमने बताना है कि जमील दानिश से कितना ज़्यादा भागा। यहाँ पर हम 100 मीटर लिखेंगे और 72 मीटर। वन कैरी लेंगे, यहाँ टेन हो गया, टेन में से फिर वन कैरी गया टेन, यहाँ नाइन हो गए, टेन में से टू गए एट, नाइन में से सेवन टू, यानी कि ट्वेंटी एट मीटर ज़्यादा जमील जो है वो दानिश से भागा। ये क्वेश्चंस भी आपने ऐसे ही सॉल्व करने की कोशिश करनी है। इसको पहले अंडरस्टैंड करना है, उसके बाद इसको अपनी बुक पर सॉल्व करना है। Thank you so much.